रामगढ़ स्थित सुभाष चौक पर दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन के समर्थन में उड़ीसा के भुवनेश्वर से चलकर दिल्ली जाने वाले 1000 व्यक्तियों के विशाल जत्था का स्वागत किया गया।
अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति के झारखंड राज्य संयोजक महेंद्र पाठक के नेतृत्व में आयोजित इस अभिनंदन कार्यक्रम में जत्थे के साथियों ने शहीद सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस अवसर पर महेंद्र पाठक ने कहा कि देश भर में दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन के समर्थन किसान और मजदूर लामबंद हो रहा है। देश के कोने कोने से जत्थे किसान आंदोलन के साथ एकजुटता का प्रदर्शन करने के लिए दिल्ली जा रहे हैं। जत्थे के नेतृत्वकर्ता अक्षय कुमार ने कहा कि मोदी सरकार ने इन तीनों नए काले कानूनों के माध्यम से देश के किसानों को गुलाम बनाने का षड्यंत्र किया है और इस देश के कृषि सेक्टर को कॉरपोरेट घरानों के हाथों गिरवी रख दिया है।
ये किसान दिल्ली चलो यात्रा 15 तारीख से भुवनेश्वर से शुरुआत हुई, खड़गपुर रांची होते हुए आज पटना की तरफ निकले हैं। कल बनारस और लखनऊ होते हुए 21 तारीख को दिल्ली पहुंचेंगे, गाजीपुर बॉर्डर। उद्देश्य वही है, एक महीने सिंघू बॉर्डर में रहने के बाद और दो बार वार्ता में शामिल होने के बाद 3 दिसंबर 5 दिसंबर को हमने जो चीज देखे, जे किसान के लिए जो काला कानून सरकार बनाए हैं, ना उसको वापस करने का दिशा में है, ना एमएसपी को लीगलाइज करने का दिशा में उनका निष्ठा है, ईमानदारी है। इसलिए इस यात्रा का माध्यम से जागृति पैदा करते हुए 26 तारीख को जैसे लाखों किसान दिल्ली में खड़ा होंगे और भारतवर्ष में करीब करीब 1 करोड़ किसान खड़ा होंगे, उसी मकसद को लेकर जा रहे हैं। जिस जनमत को लेकर आज सरकार सत्ता का ऊपर बैठे हैं, उसी संगठित जनमत सत्ता से खींचकर सरकार को नीचे उतार देगा, उसी उद्देश्य से जा रहे हैं। अगर सरकार उस कानून को रद्द नहीं करते और एमएसपी को लीगलाइज नहीं करते।
नाम बता दीजिएगा और पद बता।
अक्षय कुमार,
क्या नंबर है?
राष्ट्रीय संयोजक नवनिर्माण किसान संगठन और सदस्य संयुक्त किसान मोर्चा।
एक बार नाम फिर से बोल दीजिए।
अक्षय कुमार, राष्ट्रीय संयोजक नवनिर्माण कृषक संगठन किसान संगठन और सदस्य संयुक्त किसान मोर्चा।
अक्षय कुमार।